Hello students, my name is Mohit Bansal. Welcome to Mohit Bansal classes. Students, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं सीएमए फाइनल लॉ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट, और उस सब्जेक्ट का नाम है बच्चों corporate and economic laws, paper number thirty. मैं बता दूं बच्चों कि आज हम ये सब्जेक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं और ये न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंगली हम पढ़ रहे हैं बच्चों, दो हज़ार बाईस सिलेबस के अकॉर्डिंग। हालांकि इससे पहले मैंने एक इंट्रोडक्शन क्लास ली थी जिसमें मैंने आप लोगों को ये समझाया था कि आखिर ये सब्जेक्ट कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है, और मैंने आपको उसमें बताया था बच्चों कि ये सब्जेक्ट दो पार्ट में डिवाइड है, एक है आपका सेक्शन ए, एक है आपका सेक्शन बी। सेक्शन ए जो कि साठ मार्क्स का है, उसमें एक टॉपिक हम पढ़ेंगे कंपनीज एक्ट। एक्चुअली में ये बहुत बड़ा टॉपिक है, इसके अंदर बहुत सारे चैप्टर्स हम लोगों को पढ़ने होते हैं, चालीस मार्क्स का है ओवरऑल। तो आज हम जो इस इस सब्जेक्ट को हम स्टार्ट कर रहे हैं, और इस सब्जेक्ट के अंदर सबसे पहले हम शुरू कर रहे हैं बच्चों अपना सेक्शन ए, और सेक्शन ए के अंदर हम सबसे पहले शुरू कर रहे हैं कंपनीज एक्ट। हम एकदम सीक्वेंस में चलेंगे, हम कंप्लीट सीएमए का मॉड्यूल स्टडी मटेरियल फॉलो करेंगे। पहले हम कंपनीज एक्ट को कंप्लीट करेंगे, then insolvency and bankruptcy code को, then corporate governance and so on so on so on. तो बच्चों आज जो हम स्टार्ट कर रहे हैं वो हम सेक्शन ए स्टार्ट कर रहे हैं, उसके अंदर भी हम कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह को स्टार्ट कर रहे हैं। चलिए बच्चों, अब देखिए सबसे पहला जो चैप्टर हमें इस कंपनीज एक्ट के अंदर पढ़ना है उसका नाम है बच्चों कंपनीज फॉर्मेशन एंड कन्वर्सन। हम इस चैप्टर के अंदर क्या पढ़ेंगे एक बार वो थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूं, फिर हम इस चैप्टर को वो डिटेल में पढ़ेंगे। अच्छा, स्टार्ट करने से पहले बच्चों मैं एक बात आपको दोबारा से क्लियर करना चाहता हूं कि देखिए मेरे पढ़ाने का जो स्टाइल है, मेरे पढ़ाने का जो तरीका है वो कुछ ये है कि सबसे पहले हम सीएमए का जो मॉड्यूल है उसके अकॉर्डिंगली टॉपिक पढ़ेंगे, कॉन्सेप्ट अपना क्लियर करेंगे अच्छे से, और फिर उस टॉपिक उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं ऑन the spot, हाथ की हाथ, हम उन क्वेश्चंस को भी पढ़ लेंगे, ताकि आपको टॉपिक मतलब कॉन्सेप्ट तो क्लियर हुआ, आपको ये भी क्लियर हो गया कि एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह से आएंगे।
और एमसीक्यूज की क्लासेस हम साथ में करेंगे ही, अपने हर चैप्टर की नोट्स भी उसके लिए रहते हैं। ठीक है बच्चों, तो स्कैनर हम साथ में करते हुए जरूर से चलें। अब बच्चों हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना chapter companies formation and conversion. इस चैप्टर में हमें, ये चैप्टर बहुत लेंथी चैप्टर है बच्चों, इसमें काफी अच्छा टाइम लगेगा और डिटेल में पढ़ने वाले हैं। इसमें हमें पढ़ने को मिलेगा कंपनी क्या होती है, कंपनी की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, कैसे हम कंपनी को फॉर्म कर सकते हैं, बना सकते हैं, और अगर हमने एक बार एक कंपनी बना ली, सपोज प्राइवेट कंपनी बना ली, क्या हम उसे पब्लिक में कन्वर्ट कर सकते हैं, क्या पब्लिक को प्राइवेट में कन्वर्ट कर सकते हैं, सो ऑन। ये सब कुछ हमें इस चैप्टर में पढ़ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों आपका सिलेबस। सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि सर ये जो कंपनी नाम का शब्द है, सर इसका मीनिंग क्या होता है? बच्चों मैं आपको ये समझाऊं कि आखिर इस कंपनी शब्द का मीनिंग क्या होता है, कंपनी की डेफिनेशन क्या होती है, उससे पहले मैं चाहता हूं कि मैं आपको कंपनी की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स समझा दूं। सर ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? आप हमको सर कंपनी की डेफिनेशन नहीं पढ़ा रहे हो, सर आप हमें कंपनी का मीनिंग नहीं पढ़ा रहे हो और डायरेक्टली आप हमें कंपनी की कैरेक्टरिस्टिक्स समझाने के लिए ले जा रहे हो, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए बच्चों, अगर एक बार आपको कंपनी की कैरेक्टरिस्टिक्स समझ में आ गई तो आपको कंपनी की डेफिनेशन, कंपनी की मीनिंग बाय डिफॉल्ट समझ में आ जाएगी। आप लोग कंपनी की डेफिनेशन, कंपनी की मीनिंग खुद बना लोगे, आपको इवन ऐसा पढ़ने या रटने की जरूरत नहीं। इसीलिए एक बार पहले मैं आपको कंपनी की कैरेक्टरिस्टिक्स समझा देता हूं। एक बार जैसे ही हमने कैरेक्टरिस्टिक्स को कर लिया, हाथ की हाथ आपको कंपनी का मीनिंग और डेफिनेशन बाय डिफॉल्ट समझ में आ जाएगा। हम तब भी पढ़ेंगे इसको। तो बच्चों हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे कंपनी की कैरेक्टरिस्टिक्स को समझना, और इसमें सबसे पहली जो कैरेक्टरिस्टिक आती है बच्चों वो है आर्टिफिशियल पर्सन। हमेशा हमने एक बात सुनी है कि company is an artificial person, company एक आर्टिफिशियल पर्सन है। इसका मीनिंग क्या होता है, बड़े ध्यान से सुनिए। देखिए, जैसे कि मैं और आप, हम लोग एक नेचुरल पर्सन हैं, मतलब हमारी खुद की एक आइडेंटिटी है, हमारा खुद का एक अस्तित्व है, हमारी खुद की एक एग्जिस्टेंस है। सेम उसी तरह से कंपनी भी एक पर्सन है, हालांकि वो आर्टिफिशियल है क्योंकि वो बिल्डिंग है, बिल्डिंग चल नहीं सकती। आज हम लोग बोल सकते हैं, चल सकते हैं, सोच सकते हैं, खा सकते हैं, सुन सकते हैं। कंपनी ये सब काम नहीं कर सकती, लेकिन कंपनी एक पर्सन जो काम कर सकता है वो सब कर सकती है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आज मुझको मान लीजिए रिलायंस से प्रॉब्लम है तो मैं रिलायंस के ऊपर केस कर सकता हूं, मुझे अंबानी साहब पर केस नहीं करना पड़ेगा। अगर रिलायंस को मुझसे प्रॉब्लम है तो रिलायंस मेरे ऊपर केस कर सकता है। कहने का, आज अगर मैं किसी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट कर सकता हूं तो कंपनी भी किसी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है। मतलब जो काम मैं और आप हम नेचुरल पर्सन कर सकते हैं, हमारा खुद का एक एग्जिस्टेंस है, कंपनी का भी एग्जिस्टेंस होता है। जैसे हम लोग अपने नाम से जीते हैं, कंपनी भी अपने नाम से जीती है। जैसे हम लोगों का आधार कार्ड, पैन कार्ड होता है, कंपनी का भी एक सी I N होता है, कंपनी का भी एक कार्ड होता है। जैसे हमारा एक बैंक में अकाउंट होता है, कंपनी का भी बैंक में अकाउंट होता है। जैसे हम किसी के ऊपर केस कर सकते हैं, कंपनी भी किसी के ऊपर केस कर सकती है। जैसे कोई हमारे ऊपर केस कर सकता है, कोई और कंपनी के ऊपर भी केस कर सकता है। जैसे हम कोर्ट में जाकर, अदालत में जाकर अपनी बात रख सकते हैं, कंपनी भी अदालत में जाकर अपनी बात रख सकती है। कंपनी हर वो काम कर सकती है जो एक पर्सन कर सकता है। कंपनी खुद की एग्जिस्टेंस लेकर चलती है, कंपनी खुद का अस्तित्व लेकर चलती है। कंपनी लॉ की आंखों में, कानून की नजरों में एक इंसान की तरह जिंदा होती है। कंपनी का खुद का एक एग्जिस्टेंस होता है। स्टूडेंट बोलता है ठीक है सर, लेकिन मेरा एक क्वेश्चन है। सर मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि मैं और आप नेचुरल पर्सन हैं, मैं और आप नेचुरल पर्सन हैं, इस बात का सबूत क्या है बच्चों? बच्चों मैं आपसे पूछता हूं, मैं मोहित बंसल, मैं नेचुरल पर्सन हूं, आप जो भी बच्चा पढ़ रहा है आप नेचुरल पर्सन है, इस बात का सबूत क्या है? अब आप बोलोगे कि सर हम बोल सकते हैं, चल सकते हैं, फिर सकते हैं, सुन सकते हैं, ये सब फालतू की बातें करना। अपन प्रोफेशनल लोग हैं, हम सी एम ए का कोर्स कर रहे हैं, हम लीगल बात करेंगे। पता है बच्चों, हम नेचुरल पर्सन है, इस बात का सबूत है हमारा बर्थ सर्टिफिकेट। जब हम पैदा हुए थे ना, तो हमारे मम्मी पापा ने, हमारे घर वालों ने हमारा बर्थ सर्टिफिकेट बनवाया था। मतलब गवर्नमेंट के पास जो पॉपुलेशन का रिकॉर्ड है ना, उसके अंदर हमारा नाम लिखा हुआ है। आज इंडिया की गवर्नमेंट बोलती है कि एक सौ तीस करोड़ लोग इंडिया के अंदर हैं। आपको पता है बच्चों, एक्चुअली में इंडिया की पॉपुलेशन इस एक सौ तीस करोड़ से बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है।
तो फिर गवर्नमेंट उस ज्यादा वाले लोगों को क्यों काउंट नहीं कर रही इंडिया की पॉपुलेशन में, क्यों सिर्फ एक सौ तीस करोड़ को काउंट कर रही है? क्योंकि वो जो ज्यादा लोग हैं जब वो पैदा हुए तो उनका बर्थ सर्टिफिकेट नहीं बना। आज उनके पास में खुद को ये दिखाने का कि हम जिंदा हैं, हम इंडिया के सिटीजन हैं, नागरिक हैं, कोई सबूत नहीं है, ना आधार कार्ड है ना पैन कार्ड है। इवन वो लोग अपने नाम से एक सिम तक परचेज नहीं कर सकते, मोबाइल की सिम परचेज नहीं कर सकते। एक्चुअली में देखा जाए ना तो इंडिया की पॉपुलेशन एक सौ तीस करोड़ से बहुत ज्यादा है, लेकिन हम लोग जब पैदा हुए हमारा बर्थ सर्टिफिकेट बना और गवर्नमेंट उसी को ही जिंदा मानती है जिसका बर्थ सर्टिफिकेट बना हुआ है। इसलिए गवर्नमेंट एक सौ तीस करोड़ की पॉपुलेशन क्लेम करती है। वो लोग जो एक सौ तीस करोड़ से ऊपर हैं, ज्यादा पॉपुलेशन, लेकिन उनके पास कोई भी सबूत नहीं है, कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं है, वो जिंदा नहीं, वो जिंदा नहीं है। बच्चों अभी एक ना मूवी आई थी कुछ दिन पहले, कुछ टाइम पहले, कुछ टाइम हो गया है, मूवी आई थी कागज। इस कागज मूवी के अंदर पंकज त्रिपाठी जी एक्टर थे। ये जिंदा होते हैं, ये जिंदा होते हैं, बोलते हैं, चलते हैं, फिरते हैं, खांसते हैं, हंसते हैं, रोते हैं, लेकिन इनके पास में डॉक्यूमेंट नहीं होता ये शो करने का कि ये जिंदा है, इसलिए इनको मरा हुआ माना जाता है। हमें और आप नेचुरल पर्सन है, इस बात का सबूत है कि हमारे पास बर्थ सर्टिफिकेट है और हमारा नाम, हमारे पास आधार कार्ड है, पैन कार्ड है और हमारा नाम गवर्नमेंट के रजिस्टर्स में रिकॉर्डेड है। उसी तरह से उसी तरह से अगर आप किसी कंपनी को आर्टिफिशियल पर्सन बोलना चाहते हो, अगर आप किसी कंपनी को आर्टिफिशियल पर्सन बोलना चाहते हो तो जरूरी है कि वो कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह के अंदर रजिस्टर्ड। अगर आपने कोई कंपनी ओपन करी और उसे कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड कराया तो आपकी कंपनी आर्टिफिशियल पर्सन है, उसके पास में कंपनी की सभी कैरेक्टरिस्टिक्स का फायदा मिल उठे वो उठा सकती है और तभी वो एक्चुअल में लीगल कंपनी मानी जाएगी। एक कंपनी आर्टिफिशियल पर्सन ये उसी कैरेक्टरिस्टिक कब मिलती है, ये उसे बेनिफिट कब मिलता है, जब वो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड हो जाए। जैसे मैं और आप नेचुरल पर्सन है, इस बात का सबूत है मेरा और आपका बर्थ सर्टिफिकेट और आधार कार्ड। कंपनी भी आर्टिफिशियल पर्सन है, इस बात का सबूत है कि कंपनी कंपनीज एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड है। याद रखिएगा बच्चों इस बात। तो स्टूडेंट्स हमारी जो पहली कैरेक्टरिस्टिक है वो हमने देखा कि कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, इसका मतलब है कंपनी लॉ की आंखों में अपनी एक आइडेंटिटी लेकर चलती है, उसकी खुद की एक आइडेंटिटी है, वो अपने नाम से सब काम कर सकती है, इवन वो अपने नाम से किसी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकती है। लेकिन ये सब फैसिलिटीज उसको तब ही मिलेंगी जब वो कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में रजिस्टर्ड है। स्टूडेंट बोलता है सर आपकी बात समझ में आ गई, लेकिन एक डाउट है सर।
सर डाउट ये है कि आप बोल रहे हो आप किसी कंपनी को एक्चुअल में कंपनी तब बोलोगे, किसी बिल्डिंग को, किसी ग्रुप ऑफ पर्सन को कंपनी ही तब बोलोगे जब वो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड है। उसको आर्टिफिशियल पर्सन की कैरेक्टरिस्टिक का फायदा तब मिलेगा जब वो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड है। आप बोल रहे हो कि सर वो कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में रजिस्टर्ड है। सोचो अगर दो हज़ार तेरह से पहले कोई कंपनी बन गई, टाटा उन्नीस सौ सात में बन गई थी सर, हाँ तो उस टाइम पे जो कंपनीज एक्ट चल रहा था उसमें रजिस्टर्ड है। या तो अब अगर अभी बन रही है दो हज़ार तेरह के बाद बन रही है तो कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में रजिस्टर्ड है, उससे पहले बन रही थी तो नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में रजिस्टर्ड थी कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स, उससे पहले बन गई थी तो कंपनीज एक्ट अठारह सौ पचहत्तर, उससे पहले बन गई थी तो जो एक्ट चल रही थी। तो बच्चों हम लोगों ने यहाँ पर स्टार्ट किया कंपनी फॉर्मेशन एंड कन्वर्जन पढ़ना, और स्टूडेंट इसमें हम लोगों ने सबसे पहले पढ़ा कंपनी की कैरेक्टरिस्टिक की कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, कंपनी अपने नाम से सब काम कर सकती है, कंपनी खुद की एक एग्जिस्टेंस आइडेंटिटी लेकर चलती है और उसे कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड होना जरूरी होता है। अच्छा स्टूडेंट, अब देखिए यहां पर एक मिनट, एक क्वेश्चन है बच्चों, उस क्वेश्चन को हम लोग यहां पर देखते हैं। प्रीवियस ईयर का आया हुआ क्वेश्चन है। अभी तक हमने एक कैरेक्टरिस्टिक पढ़ी, कंपनी आर्टिफिशियल पर्सन है, अपने नाम से सब काम कर सकती है। क्वेश्चन आया था बच्चों, although company is an artificial person, हालांकि कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन होती है, लेकिन फिर भी वो अपने नाम से प्रॉपर्टी ओन कर सकती है, खरीद सकती है अपने नाम से प्रॉपर्टी, एंड उसके अलावा वो कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकती है। आपको इस पर कमेंट करना। तो बच्चों अभी अभी कॉन्सेप्ट समझाया, अब आप इसका आंसर बहुत इजीली लिख पाओगे। कैसे लिखोगे? Yes, this statement is true. हालांकि बच्चों जब आपके टेस्ट होंगे ना, तो उन टेस्ट की जब आपकी कॉपीज चेक होंगी, उसके बाद में आपको एक लाइव क्लास पर, जूम पर लाइव क्लास पर समझाया जाएगा कि आंसर लिखने का तरीका क्या होता है। वो मैं उस वक्त आपको प्रॉपर एकदम समझाऊंगा कि ऐसे आंसर लिखना चाहिए, पॉइंट्स में लिखना चाहिए। पर अभी के लिए आप this statement is true. वो कैसे, अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया कि चाहे से कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, लेकिन फिर भी कंपनी की एक एग्जिस्टेंस होती है, कंपनी की एक आइडेंटिटी होती है, कंपनी अपने नाम से सब काम कर सकती है, कंपनी अपने नाम से प्रॉपर्टी भी ओन कर सकती है और कंपनी अपने नाम से दूसरों के साथ में कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकती है। पर इन सब के लिए जरूरी है कि वो कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह या उससे पहले वाले किसी लॉ के अंदर रजिस्टर्ड। तो बच्चों देखो, अभी तक हमने कंपनी की कैरेक्टरिस्टिक का एक पॉइंट पढ़ा और उससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन आया हुआ है हाथ की हाथ हमने स्कैनर भी सॉल्व कर दिया। अब चलते हैं स्टूडेंट्स हम आगे, अब चलते हैं बच्चों हम अपने सेकंड कैरेक्टरिस्टिक पर। और बच्चों हमारी सेकंड कैरेक्टरिस्टिक है कॉमन सील। सेकंड कैरेक्टरिस्टिक है कॉमन सील। सर ये कॉमन सील क्या होता है? अच्छा एक बात बताओ स्टूडेंट्स, एक बात बताओ, आप सीएमए बन गए, बन गए सीएमए, फिर आप गए जॉब लेने के लिए, आपको गूगल कंपनी में जॉब मिल रही है, आप अच्छे टैलेंटेड हो, स्मार्ट हो, आपको गूगल कंपनी में जॉब मिल रही है। तो अब गूगल कंपनी ने आपसे बोला कि आपको एक महीने का एक लाख रुपए तो वो आपको सैलरी देगी बच्चे, उसके अलावा आपको एक साल में पैंतालीस डेज की लीव छुट्टियां दी जाएंगी, ऐसे करके पूरा कंडीशंस बता दी, और आप अपॉइंट भी हो गए हो। तो बच्चों आपके और उस गूगल कंपनी के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होगा कि नहीं होगा? अपॉइंटमेंट लेटर बनेगा और टर्म्स कंडीशंस लिखी जाएंगी, कॉन्ट्रैक्ट होगा ना, उस पर वो लिखेगी कि हाँ जी ये फलाना हमारी कंपनी में as C M A cost accountant appoint हो गया, इसको इतनी सैलरी मिलेगी, इतनी छुट्टियां मिलेंगी, इसकी ये ये ड्यूटीज होंगी, ये ये काम होगा, सब लिखा जाएगा। उस पर आप अपने साइन कर दोगे, हर बंदा अपने साइन करता है क्योंकि आप नेचुरल पर्सन है, आपने सिग्नेचर कर दिया। क्या कंपनी भी उसके ऊपर साइन करेगी? क्या गूगल कंपनी भी साइन करेगी? मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आज मैं किसी, मैं नेचुरल पर्सन हूं, मैं किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करना चाहता हूं, मैं कर सकता हूं, उस पर सिग्नेचर कर सकता हूं। आप किसी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट करना चाहते हो, आप भी सिग्नेचर करके कर दोगे। बच्चा कंपनी जो कि एक आर्टिफिशियल पर्सन है, क्या कंपनी भी किसी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है? जी हाँ सर, कंपनी भी कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है सर। तो फिर बच्चे कंपनी अगर कॉन्ट्रैक्ट करेगी तो कंपनी सिग्नेचर कैसे करेगी? कंपनी के पास में एक कॉमन सील, कंपनी के पास में एक ये ये आपको दिख रहा है ना कॉमन सील। अगर मैं आपको बताऊं ना बच्चों, कॉमन सील एक तरह से आप ये समझ लो बड़ा वाला स्टेपलर, जो ऐसे बैंक में देखा होगा आपने नोटों की गड्डियों को पंच करने के लिए बड़ा स्टेपलर होता है ना, वो स्टेपलर आप इमेजिन कर लो, एक बार एज्यूम कर लो कि वो स्टेपलर है, बस आगे की तरफ गोल होता है, सिक्के जैसा, चूड़ी जैसा गोल होता है। उस पर कंपनी का देखो ऐसे नाम लिखा हुआ होता है, आपको ये दिख रहा होगा कंपनी का यहाँ पे ऐसे नाम लिखा हुआ होता है। आप जब कॉमन सील किसी पे लगाते हो ना, कंपनी की कॉमन सील, तो आपको बहुत दम लगाना पड़ता है बच्चों, और जैसे ही आप दम लगाते हो तो वो ना ऐसे उभर के आ जाता है, ऐसे ब्लू रिफिल स्याही नहीं होती है कि दूर से नजर आ रही है, ऐसे आप फील करोगे कागज पे तो हाँ ऐसे आपको लगेगा हाँ थोड़ा सा एनग्रेव्ड हो गया, उभर के आ गया, वो कॉमन सील। तो कोई भी कंपनी जो है वो भी किसी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है, और कंपनी कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए जो सिग्नेचर लगाती है वो कॉमन सील की फॉर्म में लगाती है।
स्टूडेंट बोलता है कि सर मुझे आपकी बात समझ में आ गई, आप बोल रहे हो कि एक कंपनी किसी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है अपने नाम से, और कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए उस डॉक्यूमेंट पे वो सिग्नेचर करेगी, कंपनी सिग्नेचर करेगी, कॉमन सील के थ्रू करेगी। कॉमन सील के ऊपर कंपनी का नाम और रजिस्टर्ड ऑफिस एड्रेस लिखा हुआ होता है। ठीक सर, एक क्वेश्चन ये है कि क्या ये कॉमन सील होना हर कंपनी के पास में कंपलसरी है? क्या ये जरूरी है कि हर कंपनी के पास में कॉमन सील होनी ही चाहिए? नहीं। देखिए, पहले किसी वक्त कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स चला करता था, बहुत पुरानी बात है। उस उस एक्ट के अंदर ये कंपलसरी था कि हर कंपनी के पास में कॉमन सील हो। लेकिन जब से कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह एप्लीकेबल हुआ, एक अप्रैल दो हज़ार चौदह, फर्स्ट अप्रैल दो हज़ार चौदह से ये कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह एप्लीकेबल हो गया था, तब से तब से कॉमन सील अब कंपनीज के पास में होना कंपलसरी नहीं है बच्चों, ऑप्शनल है। अगर कोई कंपनी कॉमन सील रखना चाहती है तो रख ले, अगर कोई कंपनी अपने पास में कॉमन सील नहीं रखना चाहती है तो मत रखे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। स्टूडेंट बोलता है सर मैं अभी तक आपकी बात समझ गया, आपने सर मुझे दो कैरेक्टरिस्टिक बताई जिसमें से एक बताया कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, कंपनी अपने नाम से सब काम कर सकती है, हमने उसका स्कैनर वाला क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिया आपकी। उसके बाद में सर आपने मुझको बताया कि कंपनी के पास कॉमन सील होती है, मतलब कंपनी अपने नाम से कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है, कॉमन सील की फॉर्म में सिग्नेचर कर देगी, लेकिन as per companies act दो हज़ार तेरह कॉमन सील होना हर कंपनी के पास में कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल है। अगर कोई कंपनी चाहे तो कॉमन सील रख सकती है, अगर नहीं चाहे तो नहीं भी रख सकती। तो सर एक बात बता, अगर किसी कंपनी के पास में कॉमन सील है तो तो ठीक है, वो कॉन्ट्रैक्ट कर लेगी, उस डॉक्यूमेंट पे कॉमन सील के थ्रू सिग्नेचर कर देगी। लेकिन अगर किसी कंपनी के पास में कॉमन सील नहीं है तो फिर वो कॉन्ट्रैक्ट कैसे करेगी? अगर देखो मैं आपको दोनों चीजें समझा देता हूं। सपोज कीजिए एक कंपनी है जिसका नाम है मोटू पतलू कंपनी लिमिटेड, और सपोज कीजिए एक दूसरी कंपनी है जिसका नाम है छोटा भीम कंपनी लिमिटेड, और सपोज कीजिए कि इन दोनों के पास में कॉमन सील है और दोनों आपस में कॉन्ट्रैक्ट करना चाहती हैं, तो ये अपनी कॉमन सील लगा देगी, ये अपनी कॉमन सील लगा देगी और कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। लेकिन वहीं पर सपोज कीजिए बच्चों कि एक कंपनी है मोटू पतलू कंपनी लिमिटेड और उसके पास में कॉमन सील नहीं है, लेकिन उसे किसी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट करना है, कोई जरूरत आ पड़ी कि भैया कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट करना है, कंपनी को लगता है कॉन्ट्रैक्ट करने से फायदा होगा उसका, कॉन्ट्रैक्ट करना चाहती है कंपनी, पर कॉमन सील नहीं है, तो कोई बात नहीं।
अगर उस डॉक्यूमेंट के ऊपर उस कंपनी के दो डायरेक्टर सिग्नेचर कर देंगे तो मान लिया जाएगा कि कंपनी ने सिग्नेचर कर दिए और मान लिया जाएगा कि वो कॉन्ट्रैक्ट हो गया। अगर कॉमन सील है कॉमन सील लगा दो, अगर कॉमन सील नहीं है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर उस कंपनी के कम से कम दो डायरेक्टर्स उस डॉक्यूमेंट के ऊपर, कॉन्ट्रैक्ट वाले डॉक्यूमेंट के ऊपर सिग्नेचर कर देते हैं कंपनी के बिहाफ पर, मान लिया जाता है कि कंपनी ने सिग्नेचर कर दिए, मान लिया जाता है कि कंपनी ने कॉन्ट्रैक्ट कर दिया। स्टूडेंट बोलता है सर आपकी बात मुझे यहां तक आराम से समझ में आई, लेकिन सर फिर भी मेरे दिमाग में एक नया डाउट आया। आपने बोला कॉमन सील है तो सिग्नेचर हो जाएंगे, आपने बोला कॉमन सील नहीं है तो दो डायरेक्टर सिग्नेचर कर देंगे। सपोज करो सर, सपोज कीजिएगा कि कंपनी है मोटू पतलू कंपनी लिमिटेड और उसके अंदर टोटल बारह डायरेक्टर और कॉमन सील है नहीं उसके पास, और सर उसे अब किसी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट करना है। आपने बोला दो डायरेक्टर साइन कर देंगे तो कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा, मान रहा हूं आपकी बात, पर सपोज करो सर ऐसी सिचुएशन आ गई, बाई चांस बाई चांस ऐसी सिचुएशन आ गई, कंपनी के अंदर है तो टोटल बारह डायरेक्टर, पर उनमें से ग्यारह डायरेक्टर्स जो है सर वो फॉरेन गए हुए, इंडिया में प्रेजेंट नहीं है, इंडिया में सिर्फ एक ही डायरेक्टर प्रेजेंट है। अब सर ये कंपनी चाहती है कि ये कॉन्ट्रैक्ट हो, कॉमन सील है नहीं, कंपनी के अंदर इस वक्त इंडिया में दो डायरेक्टर्स प्रेजेंट नहीं है, तो तो फिर अगर कंपनी का एक डायरेक्टर प्लस एक कंपनी सेक्रेटरी भी सिग्नेचर कर देता है तो भी मान लिया जाएगा कंपनी ने सिग्नेचर कर दिया, तो भी कॉन्ट्रैक्ट हो। स्टूडेंट बोलता है सर क्या आप मुझसे ये कहना चाहते हो अगर कंपनी कॉन्ट्रैक्ट करना चाहती है तो अपनी कॉमन सील लगाए, कॉमन सील नहीं है तो दो डायरेक्टर साइन कर दें, और दो डायरेक्टर भी इंडिया में उस वक्त प्रेजेंट नहीं है तो सर एक डायरेक्टर और एक कंपनी सेक्रेटरी साइन कर दे तो भी मान लिया जाएगा कि भैया कंपनी ने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। जी हाँ, मैं यही बोल। स्टूडेंट बोलता है सर यहां तक आपने मुझे दो कैरेक्टरिस्टिक समझा दी, बहुत अच्छे से समझ में आ गई है सर, एक बार रिवाइज कर लेते हैं, क्योंकि देखिए बच्चे थ्योरी सब्जेक्ट है और हमारी आदत है कि बच्चे को जितनी बार रिवाइज करें उतने ज्यादा से ज्यादा इसे रिवाइज करवाओ, कंप्लीट मॉड्यूल को फॉलो करते हुए पढ़ाओ, साथ में स्कैनर सॉल्व करते हुए।
आगे चलते हैं। देखो अभी मैंने आपको कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ना स्टार्ट किया। सबसे पहले हमने पढ़ा आर्टिफिशियल पर्सन। कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, कंपनी अपने नाम से सब काम कर सकती है, कंपनी की खुद की एक एग्जिस्टेंस होती है और इन सब के लिए उसे कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह में रजिस्टर होना जरूरी है। उसके बाद में हमने पढ़ा कॉमन सील। कॉमन सील एक साइन करने का तरीका है। कंपनी जब किसी के भी साथ में कॉन्ट्रैक्ट करती है तो उस डॉक्यूमेंट पर अपनी कॉमन सील लगा देती है, मतलब साइन कर देती है। हालांकि कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह के हिसाब से कॉमन सील होना अब कंपनीज के पास में कंपलसरी नहीं है। अगर किसी कंपनी के पास में कॉमन सील है तो अच्छी बात है, अगर किसी कंपनी के पास में कॉमन सील नहीं है तो फिर उस कंपनी के बिहाफ पे अगर दो डायरेक्टर साइन कर देते हैं तो मान लिया जाएगा कि कंपनी ने साइन कर दिया। अगर दो डायरेक्टर भी प्रेजेंट नहीं है और एक डायरेक्टर और एक कंपनी सेक्रेटरी साइन कर देता है तो भी मान लिया जाएगा कंपनी ने सिग्नेचर कर दिया। अब चलते हैं बच्चों हम अपनी नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक के ऊपर, और नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक का नाम है परपेचुअल सक्सेशन। बच्चों एक एक करके धीरे धीरे बड़े प्यार से समझिएगा। परपेचुअल शब्द का मतलब क्या होता है? परपेचुअल शब्द का मतलब होता है कंटिन्यूअस। हम इसे लगातार बोलते हैं, लगातार। और सक्सेशन शब्द का मतलब क्या होता है? To achieve its objectives. मुझे एक बात बताओ, सपोज करो आप पांच दोस्तों का ग्रुप है, आप पांचों की पांचों पास हो गए और आप पांचों की पांचों सी एम ए बन गए, ठीक है बच्चे। आप पांचों की पांचों की जॉब, पांचों फ्रेंड्स की जॉब जो कि आप सी एम ए बन चुके हैं, सभी की जॉब सपोज कीजिए एयरटेल कंपनी में लग गई एज सी एम ए, और सपोज कीजिए कि थोड़े टाइम बाद आप पांचों ने उसको छोड़ दिया और किसी दूसरी कंपनी में जाकर एज सी एम ए काम करने लगे। मेरा क्वेश्चन बच्चों आपसे ये है, जब आप पांचों की जॉब इस एयरटेल कंपनी में लगी थी, क्या एयरटेल कंपनी में भूचाल आ गया था क्या कि ओहो हो कितने बड़े लोग? मैं ये नहीं बोल रहा हूं आप टैलेंटेड नहीं, आप बहुत टैलेंटेड हैं और कंपनी में सी एम ए की बहुत जरूरत है, बहुत इंपॉर्टेंस है, बहुत अहमियत है। पर मेरी बात को समझिए, मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि अगर आप पांचों किसी कंपनी में गए तो कंपनी को फायदा हुआ, कंपनी चल रही है, फायदा हो रहा है। ऐसा तो नहीं है ना कि कंपनी में कोई एकदम कुछ ब्लॉकबस्टर कुछ हो गया और ऐसा कुछ हो गया, या आप अगर पांचों ने उस कंपनी को छोड़ दिया तो कंपनी बंद हो जाएगी। क्या किसी पर्सन के, कोई पर्सन किसी कंपनी में अपॉइंट हो रहा है, चाहे से वो सी एम ए बन के अपॉइंट हो रहा है, सी ए बन के अपॉइंट हो रहा है, सी एस बन के अपॉइंट हो रहा है, डायरेक्टर बन के अपॉइंट हो रहा है, प्रमोटर बन के अपॉइंट हो रहा है, मेंबर बन के अपॉइंट हो रहा है। मैं ये बोल रहा हूं कि अगर कोई पर्सन किसी कंपनी में अपॉइंट हो रहा है या कोई पर्सन कंपनी को छोड़ के जा रहा है, क्या इस बात से कंपनी के ऊपर फर्क पड़ता है क्या? क्या क्या अगर आज कोई छोड़कर चला गया, क्या कंपनी काम करना बंद कर देती है क्या कि भैया फलाना चला गया अब हम काम कर ही नहीं पाएंगे? ऐसा नहीं होता यार। कंपनी खुद की एक एग्जिस्टेंस लेकर चलती है, कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी अपने नाम से चलती है। अरे कंपनी के अंदर मेंबर्स आते हैं, डायरेक्टर्स आते हैं, प्रमोटर्स आते हैं, शेयर होल्डर्स आते हैं, सी ए सी एस सी एम ए आते हैं और छोड़कर चले जाते हैं। इस बात से कंपनी के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। कंपनी लगातार परपेचुअल चलती रहती है अपने सक्सेशन, अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने। याद रखिएगा, एग्जाम्पल से समझाता हूं, एग्जाम्पल से समझाता हूं। सपोज कीजिए रिलायंस कंपनी है, रिलायंस कंपनी के अंदर सलमान खान मेंबर बनकर अपॉइंट हुए और थोड़े टाइम बाद छोड़ गए। रिलायंस बंद नहीं होगी यार, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर अजय देवगन साहब कुछ डायरेक्टर बनकर अपॉइंट हुए, छोड़कर चले गए, भैया कंपनी के अंदर लोग आते हैं, कंपनी से लोग जाते हैं, कंपनी लगातार चलती रहती है। अक्षय कुमार आए छोड़ के चले गए, बहुत सारे लोग आए छोड़ के चले गए, अरे कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, कोई फर्क नहीं पड़ता। Members may come, members may go, but company goes on forever. Student बोलता है समझ में आ गई सर? सर आपने मुझे अभी तक तीन कैरेक्टरिस्टिक समझाई हैं। सर आपने सबसे पहले समझाया आर्टिफिशियल पर्सन, कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, कंपनी अपने नाम से एग्जिस्टेंस लेकर चलती है, कंपनी की खुद की एक आइडेंटिटी होती है, कंपनी लॉ की नजरों में एक पर्सन की तरह होती है, और ये सब उसे तब मिलता है जब वो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड हो। उसके बाद में सर आपने मुझे कॉमन सील के बारे में समझाया। कॉमन सील एक तरीके का कंपनी के साइन करने का जरिया है। कंपनी जब भी किसी से कॉन्ट्रैक्ट करती है कॉमन सील की फॉर्म में सिग्नेचर करती है। हालांकि ये ऑप्शनल है, कोई कंपनी कॉमन सील ना रखना चाहे तो नहीं भी रखे। उस केस में उस कंपनी के दो डायरेक्टर अगर साइन कर देंगे मान लिया जाएगा कंपनी ने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। अगर डायरेक्टर नहीं है प्रेजेंट तो एक डायरेक्टर और एक कंपनी सेक्रेटरी अगर साइन कर देगा तो मान लिया जाएगा कंपनी ने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया। फिर उसके बाद में हमने परपेचुअल सक्सेशन पढ़ा। इसका मतलब है कंपनी के अंदर लोग आते हैं, कंपनी से लोग चले जाते हैं, किसी के आने या जाने से कंपनी बंद नहीं होती, बल्कि कंपनी लगातार चलती रहती है अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर। चलते हैं बच्चों आगे।
नेक्स्ट नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक, मैं यहां पर एक क्वेश्चन लिखूंगा, आप मुझे उसका आंसर दीजिए, ये कैरेक्टरिस्टिक एक सेकंड में समझ में आ जाएगी। सपोज कीजिए मोहित बंसल को रिलायंस से प्रॉब्लम है, तो मैं रिलायंस पर केस कर सकता हूं या मुझे अंबानी साहब पर केस करना पड़ेगा? आप बोलोगे सर आप डायरेक्टली रिलायंस पे केस कर सकते हो क्योंकि कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, अपने नाम से चलती है, खुद की एक, एक एग्जिस्टेंस है, वो भी एक इंसान है, आर्टिफिशियल पर्सन है, आप उसके ऊपर केस कर सकते हो। उल्टा कर लो, रिलायंस को मुझसे प्रॉब्लम है, अंबानी साहब मुझ पे केस करेंगे या रिलायंस खुद कर सकती है? रिलायंस खुद कर सकती है। इसी बात को यहां पर और देखते हैं। सपोज कीजिए शाहरुख खान की कंपनी है रेड चिलीज एंटरटेनमेंट, शाहरुख खान की कंपनी है। सलमान खान को रेड चिलीज एंटरटेनमेंट से कोई प्रॉब्लम है तो सलमान खान साहब इस रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के ऊपर डायरेक्टली केस कर सकते हैं अपने नाम से, या फिर उन्हें शाहरुख खान के ऊपर केस करना पड़ेगा? सर डायरेक्टली रेड चिलीज पर केस कर सकते हैं सलमान खान। अगर रेड चिलीज को सलमान खान से कोई प्रॉब्लम है तो रेड चिलीज डायरेक्टली सलमान खान के ऊपर केस कर सकती है अपने नाम से, या शाहरुख खान को करना पड़ेगा? सर रेड चिलीज कर सकती है। इसको उल्टा कर लो, बीइंग ह्यूमन, शाहरुख खान को बीइंग ह्यूमन से कोई प्रॉब्लम है तो Shahrukh Khan directly being human पे केस कर सकता है, सलमान खान पर केस करने की जरूरत नहीं। बीइंग ह्यूमन को शाहरुख खान से कोई प्रॉब्लम है, बीइंग ह्यूमन डायरेक्टली अपने नाम से शाहरुख खान के ऊपर केस कर सकती है, सलमान खान को बीच में पड़ने की कोई जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि कंपनी के पास में कैपेसिटी है कि वो स्यू कर सकती है अपने नाम से या उसके ऊपर केस किया जा सकता है। कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी है। स्टूडेंट बोलता है सर चार कैरेक्टरिस्टिक समझा चुके हो, मजा आ गया सर, आर्टिफिशियल पर्सन पढ़ लिया आ गया समझ में सर, कॉमन सील पढ़ लिया आ गया समझ में सर, परपेचुअल सक्सेशन पढ़ लिया आ गया समझ में सर, और fourth characteristic capacity to sue और टू बी स्यूड समझ में आ गया। आगे चलते हैं। मैं फिर बोल रहा हूं बच्चों, जिस टॉपिक से रिलेटेड प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आया होगा हम सॉल्व कर लेंगे। अभी आर्टिफिशियल पर्सन से रिलेटेड प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आया हुआ था, हमने सॉल्व कर लिया। इन टॉपिक से रिलेटेड अभी तक नहीं आया है, इसलिए यहां पर कोई स्कैनर का क्वेश्चन है नहीं। आगे चलते हैं। आगे नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक आती है नेशनलिटी। अब नेशनलिटी का मतलब क्या होता है, बड़े ध्यान से सुनिएगा। ओयो कंपनी है, ओयो कंपनी का जन्म कहां हुआ, ओयो कंपनी पैदा कहां पर हुई थी? ओयो कंपनी पैदा हुई थी हमारे प्यारे इंडिया में, भारत।
सबसे पहली बार वो रजिस्टर कहां हुई थी, रजिस्टर्ड ऑफिस, वो सर उसका इंडिया में है। हालांकि उसके बाद में ओयो कंपनी बड़ी इतनी बन गई कि उसकी ब्रांचेस ओपन हुई, अमेरिका में ओपन हुई, चाइना में ओपन हुई, जापान में ओपन हुई, और भी जगह हो रही होंगी, लेकिन वो ब्रांचेस। अब आप उसे उस ओयो कंपनी को इंडियन कंपनी बोलोगे या अमेरिकन कंपनी बोलोगे या चाइनीज कंपनी बोलोगे या जापानीज कंपनी बोलोगे? सर जैसे कि मेरे पास में नेशनलिटी है, मैं भारतीय हूं। क्यों हूं मैं भारतीय? क्योंकि मैं भारत में पैदा हुआ, मैं यहाँ का सिटीजन हूं, मेरे पास यहाँ की नेशनलिटी है, नागरिकता है। उसी तरह सर चाहे से एक कंपनी मल्टीनेशनल कंपनी है, चाहे से उस कंपनी की दुनिया भर में बहुत सारी ब्रांच है, लेकिन उसको नेशनलिटी उस देश, उस कंट्री की मिलेगी जहां उसका रजिस्टर्ड ऑफिस है, जहां उसका रजिस्टर्ड ऑफिस है। एग्जाम्पल के तौर पर इसको उल्टा कर लो, Amazon company, Amazon company India में भी बिजनेस करती है और भी बहुत सारे देशों में बिजनेस करती है, लेकिन क्या उसे हम Indian company, Chinese company, Japanese company बोलते हैं, यूरोपियन कंपनी बोलते हैं? नहीं, हम उसको अमेरिकन कंपनी बोलते हैं क्योंकि उसका रजिस्टर्ड ऑफिस कहां पर है? अमेरिका के अंदर। तो बच्चों एक कंपनी के पास में भी नेशनलिटी होती है, कंपनी के पास में भी नागरिकता होती है, लेकिन स्टूडेंट्स कंपनी के पास में नेशनलिटी कौन से देश की, कौन सी कंट्री की होती है? जहां पर उसका रजिस्टर्ड ऑफिस है, उस देश की, उस कंट्री की। स्टूडेंट बोलता है सर समझ गया ये कैरेक्टरिस्टिक, पांच कैरेक्टरिस्टिक आपने समझाए हैं। सबसे पहले आपने बताया आर्टिफिशियल पर्सन, कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन है, कंपनी अपने नाम से चलती है, कंपनी की खुद की एग्जिस्टेंस होती है, कंपनी लॉ की आंखों में अपनी एक आइडेंटिटी लेकर चलती है, लेकिन ये सब कैरेक्टरिस्टिक उसे तब मिलती है जब वो कंपनीज एक्ट के अंदर रजिस्टर्ड हो। दूसरा सर आपने हमें कॉमन सील पढ़ाया, जिसके अंदर सर आपने हमको ये पढ़ाया कि कॉमन सील कंपनी के साइन करने का तरीका है, हालांकि और कंपनी किसी से कॉन्ट्रैक्ट कर रही है तो कॉमन सील के थ्रू साइन कर सकती है, हालांकि अब ये कंपलसरी नहीं है, कंपनी कॉमन सील रखे ना रखे ये ऑप्शन है, अगर नहीं रखती है तो दो डायरेक्टर उसके ब्याह पे साइन कर दें, दो डायरेक्टर नहीं है तो एक डायरेक्टर एक सी एस। नेक्स्ट सर आपने बताया परपेचुअल सक्सेशन, कंपनी के अंदर लोग आते हैं, अलग अलग पोजीशन पे अपॉइंट होते हैं, रिमूव होते हैं, रिजाइन करते हैं, आते जाते रहते हैं, इससे कंपनी के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता, कंपनी लगातार अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए चलती है। उसके बाद में सर आपने बताया कि कंपनी क्योंकि अपने नाम से सब काम कर सकती है तो कंपनी किसी और के ऊपर केस भी कर सकती है या कोई और डायरेक्टली कंपनी के नाम पे केस कर सकता है। सर उसके बाद में आपने बताया कि कंपनी के पास में नेशनलिटी होती है उस देश की जहां पर उसका मेन रजिस्टर्ड ऑफिस है। आगे चलते हैं सर, नेक्स्ट आता है लायबिलिटी ऑफ मेंबर्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है, ध्यान से पढ़िएगा बच्चों।
देखिए बच्चों, जब भी कोई पर्सन, मैं ना एक चीज और समझाना चाहूंगा, इससे पहले आपको एक चीज बता दूं। क्या होता है कि जब भी कोई पर्सन किसी कंपनी का मेंबर बनता है तो उसे बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं जो कि कंपनी उसको देती है, लेकिन उसकी भी कुछ लाइबिलिटीज होती हैं कंपनी के लिए। क्वेश्चन ये आता है कि सर जो मेंबर है, जो कंपनी का अब मेंबर बना है कोई भी पर्सन, उसकी जो लाइबिलिटीज हैं कंपनी के लिए जो कि उसे फुलफिल करनी पड़ेंगी, सर वो लिमिटेड है क्या, उनकी कोई लिमिट है या उनकी कोई लिमिट नहीं है? तो मैं आपको बता दूं बच्चे, जब भी कोई पर्सन कंपनी के अंदर मेंबर बनता है तो उसकी लाइबिलिटी की लिमिट हो सकती है या फिर नहीं भी हो सकती, वो अनलिमिटेड लाइबिलिटी के साथ में भी मेंबर बन सकता है। सर हमें कैसे पता चलेगा कि जब हम किसी कंपनी के मेंबर बन रहे हैं तो अब उस कंपनी के अंदर हमारी लाइबिलिटी लिमिटेड रहेगी कि अनलिमिटेड? देखिए हर कंपनी अलग अलग टाइप की होती है। सपोज कीजिएगा एग्जाम्पल के तौर पर आज तीन कंपनियां हैं, एक है एयरटेल, एक है रिलायंस, एक है टाटा। ये लिमिटेड कंपनीज हैं। इन्होंने क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि भैया हमारे अंदर अगर कोई बंदा मेंबर बनता है तो उसकी लाइबिलिटी की लिमिट होती है, कितनी होती है वो भी बताए, वो मैं समझाऊंगा अभी। टाटा बोल रही है, ऐसा प्रैक्टिकली है नहीं, मैं समझा रहा हूं, एग्जांपल दे रहा हूं। टाटा बोल रही है कि भैया अगर तुम हमारे मेंबर बनते हो तो तुम्हारी लाइबिलिटी की कोई लिमिट नहीं। तो बच्चे जब भी कोई पर्सन कंपनी का मेंबर बन रहा होता है उसके पास में ऑप्शन होता है कि वो चूज कर ले वो कौन सी कंपनी का मेंबर बनना चाहता है। क्या वो उस कंपनी का मेंबर बनना चाहता है जिसकी लाइबिलिटी की लिमिट है, तो फिर उसका मेंबर बने, उसके शेयर्स खरीद ले। अगर वो ऐसी कंपनी का मेंबर बनना चाहता है जिसकी लाइबिलिटी की कोई लिमिट नहीं है तो भैया फिर उसका मेंबर बन जाओ, उसके शेयर्स खरीद ले। स्टूडेंट बोलता है सर चलिए मैं ये बात तो समझ गया कि कंपनी के मेंबर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड भी हो सकती है, अनलिमिटेड भी हो सकती है, लेकिन सर मुझे ये बताइए अगर कंपनी के मेंबर्स की लाइबिलिटी लिमिटेड है तो लिमिटेड कैसे कैसे हो सकती है? एक तो हो सकती है लिमिटेड बाय शेयर्स, एक हो सकती है लिमिटेड बाय गारंटी। सर इसको डिटेल में एग्जांपल से समझाओ, मजा आना चाहिए, मजा आए। रिलायंस कंपनी बोलती है कि भैया हमारी कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है, अगर आपको हमारे कंपनी का मेंबर बनना है तो ये ध्यान रखिएगा कि हमारी कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है, उसी हिसाब से हमारी कंपनी के मेंबर बनिए।
और रिलायंस कंपनी ने यह भी बोल दिया कि हमारा एक शेयर सौ रुपए का है। धोनी रिलायंस कंपनी के मेंबर बनना चाहते थे, तो इसलिए धोनी ने रिलायंस कंपनी के दस शेयर खरीद लिए। कितने शेयर खरीदे? दस शेयर। तो देखा जाए तो एक शेयर कितने रुपए का है? सौ रुपए। धोनी ने खरीदे दस रुपए के शेयर, तो कितनी लाइबिलिटी बनती है धोनी की? हजार। अगर कोई कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है, अगर कोई कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स तो उसके मेंबर की कितनी लाइबिलिटी बनेगी? ने जितने अमाउंट के शेयर्स खरीदे हैं उतने की बनेगी। अब सपोज कीजिएगा सपोज कीजिएगा धोनी ने हजार रुपए के शेयर्स खरीदे, उसमें से धोनी ने पचास परसेंट पैसा मतलब पांच सौ रुपीस का पेमेंट तो हाथ की हाथ कर दिया था, पांच सौ रुपीस अभी अनपेड है जो कि उनको पे करने। आज रिलायंस कंपनी वाइंड अप होने पर आ गई, बंद होने पर आ गई। जब कंपनी बंद होती है तो कंपनी अपने लाइबिलिटी होल्डर का पेमेंट करती है, जिनके ऊपर उसका उधार है उनको चुकाती है। सपोज करो आज रिलायंस कंपनी बंद होने पर आ गई और रिलायंस को दस करोड़ रुपए का पेमेंट करना है अपने डिबेंचर होल्डर्स को, क्रेडिटर्स को, इन सब जो उससे पैसा मांगते हैं। रिलायंस कंपनी धोनी को कितने रुपए के लिए फोर्स कर सकती है? मैं फिर से बोल रहा हूं, अगर कोई भी पर्सन किसी कंपनी का मेंबर है और वो कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है, तो उसने जितने रुपए के शेयर्स खरीदे हैं वो उतने के लिए लाइबल है। अगर उसमें से वो कुछ रुपया पे कर चुका है तो जितना रुपया अभी अनपेड है वो उतने के लिए लाइबल है। रिलायंस कंपनी बोलेगी कि भैया पांच सौ तुमने दे दिए थे, बच गए तुम्हारे पांच सौ, वो पांच सौ हमको दे दो क्योंकि हम बंद हो रहे हैं और हमें लोगों को पेमेंट करना है, तो तुम पाँच सौ दे दोगे तो हम उसकी मदद से। क्लियर है ये चीज यहां तक स्टूडेंट? तो अगर कल को आपसे कोई ये पूछता है कि भैया अगर कोई कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है तो उसके अंदर मेंबर की लायबिलिटी की लिमिट कितनी होती है, आप बोलिएगा लायबिलिटी जो होती है मेंबर्स की वो अनपेड अमाउंट के लिए होती है। हमारे एग्जाम्पल में कितने रुपए के लिए थी? पांच सौ रुपए की। स्टूडेंट बोलता है सर यहां तक की बात मुझे समझ में आ गई, आगे चलो। अब बताइए सर, ये तो लिमिटेड बाय शेयर्स में बताया कि जितने अमाउंट के शेयर्स आपने होल्ड करे उतने की लायबिलिटी, लिमिटेड बाय गारंटी में कैसे होता है?
सपोज कीजिए टाटा कंपनी ने क्लियरली बोला हुआ है कि हमारी कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी, मतलब जब आप हमारी कंपनी के मेंबर बन रहे होंगे तो आपको राइटिंग में ये लिख के देना पड़ेगा कि अगर हमारी कंपनी कल को बंद होने पर आ जाती है तो आप अपनी जेब से उतना पेमेंट दे दो। विराट कोहली टाटा कंपनी के पास गए, बोले मुझे आपका मेंबर बनना। टाटा कंपनी बोली कि भैया हमारी कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी, आपको राइटिंग में हमें मेंबर जब आप बन रहे हो उस वक्त राइटिंग में गारंटी देनी पड़ेगी कि कल अगर कंपनी बंद होने पर आई तो आप उससे क्या होगा। वो पूछ रहा है उससे क्या हुआ, बोला भैया कल को कंपनी बंद होने पे आई तो आप उतना पैसा हमको दे दो दे दोगे, पेमेंट कर दोगे। अब सपोज कीजिए कल को टाटा कंपनी बंद होने पर आ गई और विराट कोहली ने पचास हजार रुपए की गारंटी दी। आज टाटा कंपनी बंद होने पर आ गई और टाटा कंपनी को अपने लोगों को चुकाना है पचास करोड़ रुपए, लेकिन टाटा कंपनी विराट कोहली से कितना मांग सकते हैं, विराट कोहली कितने के लिए लायबल है, जितने की उसने गारंटी दी थी at the time of becoming member. तो यही बात मैं समझा रहा हूं, मेंबर्स की लायबिलिटी की लिमिट होती है। अगर लिमिटेड बाय शेयर्स है कंपनी, कंपनी पहले कौन सी है ये पता कर लो। अगर कंपनी लिमिटेड बाय शेयर है तो जितना आपने शेयर परचेज किया उस, उस, उस पर जितना पैसा अभी तक पे नहीं किया है वो अनपेड अमाउंट। अगर कंपनी लिमिटेड बाय गारंटी है तो जब आप मेंबर बन रहे हो, मेंबर बनते वक्त आपने राइटिंग में लिख कर दिया था कल को कंपनी बंद हो जाएगी, मैं अपनी जेब से इतना पैसा देता हूं, मैं गारंटी देता हूं, उतने की लाइफ। लेकिन अगर सपोज कीजिए कपिल शर्मा साहब ने आदित्य बिरला ग्रुप कंपनी से बोला कि मैं आपकी कंपनी का मेंबर बनना चाहता हूं। आदित्य बिरला ग्रुप बोली कि जरूर बनिएगा, लेकिन हमारी कंपनी अनलिमिटेड है, उसकी लाइबिलिटी की कोई लिमिट नहीं है। बोला मतलब? बोला मतलब कल को अगर हमारी कंपनी बंद होने पर आ गई तो हमारी उस वक्त टोटल जितनी लाइबिलिटी बन रही होगी, पचास करोड़, सौ करोड़, पांच सौ करोड़, हजार करोड़, वो आपकी भी बनेगी। आपकी लाइबिलिटी तब तक खत्म नहीं होगी जब तक कि हम पूरा पेमेंट नहीं देंगे। हम आपका घर बेच देंगे, आपके कपड़े बेच देंगे, आपकी दुकान बेच देंगे, आपका घर के बर्तन तक बेच देंगे अपनी लाइबिलिटी का पेमेंट। सपोज कीजिए कल को ये आदित्य बिरला ग्रुप जो है वो सच में वाइंड अप होने पर आ गया और इसकी लाइबिलिटी बन रही है पचास करोड़, तो कपिल शर्मा की लाइबिलिटी भी पचास करोड़ मानी जाएगी, क्योंकि मेंबर की लाइबिलिटी की लिमिट नहीं है। जब तक कंपनी की लाइबिलिटी खत्म नहीं हो जाती तब तक मेंबर की लाइबिलिटी चलती रहेगी। सर क्या ऐसा रियल में कभी हुआ? ऐसा हुआ है फरवरी दो हज़ार बारह के अंदर। किंगफिशर जो कंपनी है उसकी एक ब्रांच अनलिमिटेड थी, उसके एम्प्लॉइज अपने घर से आ ही रहे थे ऑफिस, उन्हें बीच में रोक लिया गया, उनकी गाड़ियां ली गई, उनके कपड़े, उनके शूज, उनके घड़ी तक, उनके फोन तक ले लिए गए, क्योंकि अनलिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब है कंपनी की जब तक लाइबिलिटी खत्म नहीं होगी कंपनी के मेंबर्स की भी लाइबिलिटी चलती।
तो स्टूडेंट्स अभी की क्लास में हम लोगों ने आज कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ना स्टार्ट किया, अभी खत्म नहीं हुए, अभी तो मेन कैरेक्टरिस्टिक पूरा बचा हुआ है। अभी तक हमने कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ ली है, बाकी की कैरेक्टरिस्टिक्स बच्चों हम अपनी नेक्स्ट क्लास के अंदर कंटिन्यू करने वाले हैं। मैं आपको फिर से बोल रहा हूं कि हम पूरा सीएमए मॉड्यूल फॉलो करते हुए पढ़ेंगे, साथ में हम कंप्लीट स्कैनर फॉलो करते हुए चलेंगे, और एमसीक्यू तो आपको क्लासेस एंड नोट्स हर चैप्टर की मिल ही रही। क्लियर है बच्चों ये चीज? तो इस वजह से आपका क्या है, पूरा सिलेबस कंप्लीट होता हुआ चलता चला जाए। अच्छा, एक चीज और बता दूं स्टूडेंट्स, अगर आप हमारी ये आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हो और अगर आप क्लास परचेज करना चाहते हो, आप हमारे ऐप के थ्रू भी हमारी क्लासेस परचेज कर सकते हो। गूगल प्ले स्टोर पर जाकर टाइप कर दो Mohit Bansal classes. अगर आप गूगल प्ले स्टोर पर जाकर टाइप कर दो या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्टली ऐप का लिंक मिल जाएगा, वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। अगर बच्चों आप गूगल ड्राइव पर परचेज करना चाहते हैं, गूगल ड्राइव पर भी परचेज कर सकते हैं। इस नंबर पर आप कॉल कर लें, व्हाट्सएप कर लें, टेलीग्राम पर मैसेज कर लें, हमारी पूरी टीम है वो आपको अच्छे से रेस्पॉन्स देगी। मैं आपको बता दूं बच्चों, जब आप हमारी क्लासेस परचेज करोगे तो आपको एक तो हमारी क्लासेस मिलेगी, प्लस आपको उस क्लासेस के अंदर पूरा सीएमए मॉड्यूल फॉलो किया जाता है, स्कैनर साथ में सॉल्व करवाया जाता है बच्चों, प्लस आपको hard copy notes all over India घर पे डिलीवरी होगी, प्लस आपको सॉफ्ट कॉपी नोट्स भी मिलेंगे, दोनों हार्ड कॉपी सॉफ्ट कॉपी दोनों मिलते हैं। प्लस बच्चे आपके एमसीक्यूज हर चैप्टर की क्लासेस एंड नोट्स दोनों मिलेंगे। प्लस बच्चों आपको फ्री टेस्ट सीरीज मिलेगी, रेगुलर टेस्ट चलते हैं, उसके अलावा प्रॉपर टेस्ट सीरीज कंडक्ट होती है, वो उस फ्री एलिजिबल रहोगे। और ये सब कुछ आपको अनलिमिटेड व्यूज के साथ में मिलेगा आपकी जब एग्जाम की वैलिडिटी है तब तक। बच्चों हमारा जो सब्जेक्ट, हमारी जो क्लासेस होती हैं वो हमारी सबसे नॉमिनल एंड रीजनेबल फीस होती है। तो अगर आप परचेज करना चाहें इस नंबर पे कांटेक्ट करके क्लासेस या नोट्स को परचेज कर सकते हैं। चलिए बच्चों, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you, take care.